गाइज अर्धवार्षिक परीक्षा जो होने वाली है ना class 12th biology की, है ना, हिंदी मीडियम से अगर जो भी स्टूडेंट है तो वो ये वाला वीडियो उसके लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपके अर्धवार्षिक में यहाँ से देखा जाए ना, जो मैं अभी से लेके ये वीडियो प्लस टू और वीडियो रहने वाले हैं, मतलब तीन वीडियोस अगर आपने टोटली वॉच करे तो गाइज आपके सिक्सटी प्लस मार्क्स आएंगे अकॉर्डिंग टू सेवेंटी, ठीक है, सिक्सटी प्लस मार्क्स जाएगा आपका, ठीक है, अगर आपने तीनों वीडियोस को फॉलो किया, क्योंकि आप सभी के ये जो पेपर आ गए हैं, ठीक है, ये तीन सेट आए हैं हमारे पास एंड ये तीनों सेटों को मिलाकर मतलब ती, इन तीन सेट में से कोई एक सेट कंफर्म आएगा, है ना। तो अपन इन तीनों सेटों के क्वेश्चंस कंप्लीट कर लेंगे तो हमारे बहुत अच्छे मार्क्स आने वाले, क्योंकि आप सभी के पेपर बनना स्टार्ट हो गए हैं एंड हम हमारे पास आ भी चुके हैं, है ना, तीनों तीनों सेट आ चुके हैं। एंड गाइस लाइव मैं आपको बता भी दिया था, अगर आप सभी को पेपर भी दिखाए थे लाइव, आज भी लाइव आएंगे अगर जहाँ तक हो पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये तीनों पेपर कंप्लीट कर लेने हैं अगर अर्धवार्षिक में बहुत अच्छा परफॉर्म करना है। एंड गाइज आपको वीडियो में बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, because आपका ये जो कोरोना आ रहा है ना, ठीक है, कोरोना बहुत स्पीडली ग्रो हो रहा है, ठीक है, बहुत स्पीडली। तो ऐसा हो सकता है, चांसेस बन सकते हैं कि आपका टर्मिनल यानी कि अर्धवार्षिक है ना, हाफ ईयरली एंड ये अर्धवार्षिक और क्वार्टरली एग्जाम के अकॉर्डिंग आपको मार्क्स दिए जाएं। तो उस हिसाब से आपको ये वीडियोस बहुत इंपॉर्टेंटली एंड बहुत सिंसियरली देखना पड़ेगा अगर आपको स्कोर अर्धवार्षिक में अच्छा करना है। त्रैमासिक में तो आप सभी ने स्कोर अच्छा कर लिया एंड जिसका स्कोर अच्छा नहीं गया तो अर्धवार्षिक में कर लेना, क्योंकि वहाँ से भी जहाँ तक ज़्यादातर परसेंट ऑफ मार्क्स आपका अर्धवार्षिक का गेन होगा अगर पेपर का कुछ होता है, है ना। वैसे तो वार्षिक पेपर मेन है, लेकिन अपन को प्लान बी भी लेकर चलना पड़ेगा अगर बाई चांस कुछ होता है, ठीक है, अगर केसेस ज़्यादा बढ़े या फिर जो भी कुछ, तो अपन को तैयारी पहले से लेकर चलनी है, है ना। चलो तो यहाँ पर हमें सबसे पहले ये वाला क्वेश्चन देख लेना है, डाउन सिंड्रोम किस गुणसूत्र की एक प्रति अधिकता से होता है? तो इसका हो जाएगा इक्कीसवां, ठीक है, इक्कीसवां। देखना इसके कुछ आंसर्स अगर गलत भी हो जाए तो आप लोग सही कर लेना, सभी आंसर्स को मैच कर लेना, क्योंकि हमारे पास इतना टाइम नहीं होता है कि इस आंसर्स को पर्टिकुलर चेक करें बहुत अच्छे से, है ना। तो आप लोग ट्राई करना, अगर जो भी आंसर गलत हो, जहाँ तक तो आंसर सही है, लेकिन ट्राई करना कि अगर कोई भी आंसर गलत हो तो आप कमेंट्स में बच्चों को बता दो, है ना। बाकी 90% चांसेस, 95% चांसेस है कि कोई आंसर गलत नहीं होगा, है ना, लेकिन कभी-कभी गलती हो जाती है। चलो तो यहाँ पर अपन लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख, चलो गाइस तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कवक का पादप जोड़ों के साथ सहजीवी संबंध का उदाहरण है, तो इसका हो जाएगा माइकोराइजा, ठीक है गाइस, हमारा ये आंसर हो जाएगा माइकोराइजा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पुरुषों के लिए स्थायी गर्भ नियंत्रण है, ठीक है, तो उसका क्या हो जाएगा, वैसेक्टोमी। ओके गाइस, ये हो जाएगा हमारा आंसर नंबर सा, ठीक है, सी वाला, वैसेक्टोमी। उसके बाद शुक्राणुओं में एंक्रोसोम में पाया जाता है, तो वो क्या पाया जाता है, वो पाया जाता है एंजाइम। गाइस ये पाया जाता है एंजाइम, आंसर नंबर सा, ठीक है, क्या पाया जाता है, एंजाइम।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इन क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से करना है, एक भी क्वेश्चन स्किप नहीं होना चाहिए। ओके गाइज, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो गाइज ये आई थिंक वन दिसंबर या वन दिसंबर को या फिर सेवन अप्रैल, इनमें से कोई कंफर्म कर लेना। जहाँ तक ये मुझे लग रहा है एंड इसका तो काफ़ी हद तक रॉन्ग लग रहा है, लेकिन आप चेक कर लेना इसको, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है एंड कमेंट्स में बताना कौन सा है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर मेंडल के मटर के पौधों में कितने विषयी लक्षणों का अध्ययन किया था? तो बताओ कितने का किया था, दो का, तीन का, चार का या सात का? इसका आंसर आपको बताना है खुद कमेंट्स में, ठीक है, जल्दी से बताना है। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो रिक्त स्थानों की पूर्ति हमें करना है। टाइफाइड रोग की पहचान किस किस टेस्ट के द्वारा होती है? तो बोल जाएगा विडाल टेस्ट द्वारा हो जाती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपार्जित लक्षणों की वंशावली का सिद्धांत लैमार्क ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पराग पराग केस की सबसे आंतरिक परत कौन सी हो जाएगी? टेपिटम होती है। वंशापति का क्रोसोमवाद ये हो जाएगा सथम और थियोडोर बेवरी द्वारा प्रतिपादित किया गया है। ओके गाइज, ये आप सभी के आंसर्स खत्म हो गए हैं। इसके बाद आ जाते हैं हमारा फिफ्थ क्वेश्चन, उष्ण टिपबंधी, इसका हो जाएगा वार्षावन स्वीकीकरण अधिक अत्यधिक स्पष्ट करता है, ठीक है, अत्यधिक स्पष्ट करता है। उसके बाद आणविक नैतिक तकनीक, ठीक है, प्रतिजन प्रतिरक्षी परस्पर किया गया है। फिर उसके बाद को पीवीआर की तकनीक विकास के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था, कैरी मूल को दिया गया था। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये रहे अपने मैचिंग्स। तो अपन को फर्स्ट मैचिंग किसके साथ करना है? हमारा फर्स्ट हो जाएगा इसके साथ, कॉपर के साथ, ठीक है। सेकंड हो जाएगा हमारा प्रेरित गर्भपात के साथ। थर्ड वाला हो जाएगा विष विष भ्रमकारी के साथ। फोर्थ का हो जाएगा हमारा गाइज, फोर्थ इसका फर्स्ट, इसका फोर्थ का किसके साथ होगा? हम्म, इसमें फोर्थ फर्स्ट तो ये हो जाएगा, ठीक है। फोर्थ जहाँ तक देखो फिफ्थ तो ये कर लो, ठीक है। फिफ्थ एंड सिक्स्थ ऊर्जा प्रवाह हंड्रेड परसेंट का नियम, ठीक है। आई यू सी डी यानी कि सेवेंथ वाला, सेवेंथ वाला ये हो जाएगा, ठीक है, कॉपर के साथ। ओके तो फर्स्ट हमें दिख गया है। उसके बाद अब बचा है हमारा एक, तो पुष्प पादपों की खेती है ना गाइस।
चलो गाइस मैचिंग देख लेते हैं। तो सही जोड़ी आपको मिलाना है, सही जोड़ियों के आपको ये पूरे दिए गए हैं यहाँ पर, ठीक है, देख सकते हो ये पूरे आपका स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए। ओके चलो उसके बाद आ जाते हैं हमारे एक वाक्य में आंसर। तो एक वाक्य के भी सभी क्वेश्चन दिए गए हैं। डीएनए अणु को विशिष्ट स्थल काटने वाला एंजाइम कहलाता है। भाग के पौधों का वैज्ञानिक नाम लिखिए। वंशावली में क्रोमोसोम वाद को कितने प्रतिशत किया गया। जिफ्ट का पूरा नाम। बायोगैस का मुख्य घटक है। टाइफाइड के रोगजनक का नाम लिखिए। तापमान का व्यवसायिक परास को सहन करने का में सक्षम जीव क्या कहलाते हैं। गाइज इनका आंसर्स आपको करना है। उसके बाद आ जाते हैं हम अपने मेन क्वेश्चन आंसर पर, जो कि हमें नंबर ऑफ मार्क्स ज़्यादा देने वाले हैं, है ना। चलो तो ये रहा हमारा फिफ्थ क्वेश्चन। सेब को आभासी फल क्यों कहते हैं? पुष्प का कौन सा भाग फल की रचना करता है? Guys fifth question is very most important है, ये आपका सेट में आएगा ही आएगा। परागकण भित्ति की रचना, टेपिटम की भूमिका की व्याख्या कीजिए। प्रसव क्या है? ठीक है, जनसंख्या विस्फोट के लिए कौन से कारण सुझाए सुझाए गए थे? कॉपर ल्यूटिमस के कार्य बताइए, कॉपर ल्यूटिमस के कार्य बताइए। ठीक है, असंग जनन क्या है? गाइज ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, सेवेंथ का अथवा वाला। असंग जनन क्या है? कॉपर ल्यूटिमस के कार्य बताइए। गाइज ये सभी आंसर आप एक बार गूगल पर बोल दोगे ना तो सभी के आंसर्स आपको मिल जाएंगे। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार गॉफ का नियम लिखिए। ठीक है, चार गॉफ का नियम लिखिए। फिर उसके बाद आठवां हो गया हमारा, ये दो मार्क्स वाले हैं। उसके बाद जीव प्रवाह से आप क्या समझते हैं, ये भी आपका दो नंबर का है। फिर आ जाता है मेटास्टेसिस का अर्थ क्या है, व्याख्या कीजिए। फिर पूर्ति एवं स्टॉक में अंतर स्पष्ट कीजिए, कोई दो करना है। समजात अंग क्या है, दो उदाहरण दीजिए। गाइस दो यहाँ पर दो प्लस दो, ये छः नंबर आपके कंप्लीट मिल जाएंगे, बहुत इजी इजी क्वेश्चंस को करके। तो इन सभी क्वेश्चंस को आपको अच्छे से कर लेना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके तो ये क्वेश्चन होने के बाद अपन लोग चलते हैं नेक्स्ट पेज पर, जो कि आ जाता है ग्यारहवा क्वेश्चन। जैव उर्वरक किस प्रकार मृदा की उर्वरकता को बढ़ा बढ़ाते हैं। उसके बाद अथवा में है प्रतिजैविक क्या है। फिर बारहवां क्वेश्चन है पुनर्योजक प्रोटीन से आप क्या समझते हैं, कोई दो उदाहरण दीजिए। फिर काई जीन क्या है, इसके प्रकार व इनके प्रभाव का उल्लेख कीजिए। गाइस बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ग्यारहवा एंड बारहवा आपके सेट में कंफर्म आएगा। एंड देन आपको लग रहा है कि ये फेक पेपर है, है ना, अगर आपको लग रहा है कि ये फेक पेपर है तो आपको क्वेश्चंस तो फेक नहीं लग रहे हैं ना, मतलब क्वेश्चंस तो रियल हैं, वो थोड़ी ना फेक होते हैं।
ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सौ परागण एवं पर परागण में अंतर लिखिए। Very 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 most, ठीक है, ये वाला आना ही आना है, तीनों सेट में कॉमन है। अपरा क्या है, अपरा के कार्य लिखिए, ठीक है, अपरा क्या है, अपरा के कार्य लिखिए। एंड महा मोस्ट क्वेश्चन आने वाला है तीन नंबर में जो आपको रखा मिलने मिलता है, ठीक है। एक संकर क्रॉस का प्रयोग करते हुए प्रभाविकता का नियम, नियम की व्याख्या दीजिए, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन साथ में ये वाला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डीएनए से एमआरएनए का निर्माण की क्रियाविधि का वर्णन कीजिए। या तो आपका डायरेक्ट डायरेक्ट ऐसा कर दिया जाएगा डीएनए आरएनए में अंतर लिखिए, ठीक है। ये कभी-कभी तो इनका शॉर्ट मतलब एम एमसीक्यू में ये पूछ लिया जाता है ऑब्जेक्टिव में डीएनए, डीएनए का और आरएनए का फुल फॉर्म बताइए, तो आपको क्या बताना है, डीएनए का क्या होता, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, और आरएनए का तो पता ही होगा राइबोन्यूक्लिक एसिड, है ना, दोनों के आपको पता होने चाहिए, ठीक है गाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, जीव क्लो, क्लोनिंग का क्या अर्थ है, इसका महत्व लिखिए। क्या है हो जाएगा, जीव क्लोनिंग का अर्थ क्या है, इसका महत्व लिखिए। ओके, फिर इसके बाद अथवा में हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह, जलीय पादपों का अनु, अनुकूलन का, का वर्णन कीजिए, जलीय पादपों के अनुकूलन का वर्णन कीजिए। फिर नेक्स्ट हो जाएगा अथवा में सौ स्थानों का बाह्य स्थानों संरक्षण में अंतर कीजिए, सौ स्थानों का बाह्य स्थानों संरक्षण में अंतर लिखिए। फिर उसका हो जाएगा मानव के लिंग निर्धारण कैसे होता है, मानव में लिंग, ये वाला गाइस बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एंड ये काफ़ी बार पूछा गया है, मानव में लिंग निर्धारण कैसे होता है। उसके बाद अथवा वाला भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अनुवांशिक चयन से आप क्या समझते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाते हैं, अब आ जाते हैं आपके पाँच पाँच नंबर के। एंड ये डीएनए देखो, प्राकृतिक चयन से आप क्या समझते हैं, इसके विभिन्न प्रकारों का वर्णन कीजिए। क्या है गाइज, प्राकृतिक चयन से आप क्या समझते हैं, इनके विभिन्न प्रकारों का वर्णन कीजिए। और अथवा में आपका दिया गया है डीएनए प्रतिकृति क्या है, इसकी विधि लिखिए। फिर गाइज आपका हो जाएगा उन्नीसवां क्वेश्चन, जो कि हमारा अभी तक का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। मरुस्थलीय पादपों का प्राणियों, वो मन, मरुस्थलीय पादपों और प्राणियों में के अनुकूलन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। पाँच नंबर में गाइज ये रखा मिलने वाला है। और परितंत्र के घटकों की व्याख्या कीजिए। गाइज ये दोनों क्वेश्चन, ये वाला एंड ये वाला आपको रखा मिलने वाला है, दोनों दो सेट में एटलीस्ट रखा मिलेगा, एक ही गारंटी नहीं है, लेकिन ये दोनों क्वेश्चन दो सेट में आपको रखे मिलने वाले हैं, तो इन्हें अच्छे से कंप्लीट करना है गाइज। ओके चलो, अगर इनके आंसर सही हैं तो इस वीडियो पर आपको कराना है, आपको कराना है 190 लाइक्स।
ठीक है 190 लाइक्स कराना है, एक बच्चे को फाइव शेयर करना है, ठीक है, एक बच्चे को फाइव शेयर करना है एंड जितने भी क्वेश्चंस बताएँ गाइज अच्छे से कंप्लीट करना है, बहुत बहुत अच्छे से। अगर आपको लग रहा है कि ये फेक पेपर है या लग रहा है रियल पेपर है, इट डजेंट मैटर, ये क्वेश्चंस आपको कंप्लीट होने चाहिए, कैसे भी कंप्लीट होने चाहिए। आप रियल समझो, फेक समझो, या ये समझो कि toppers solution फेक वीडियोस मत बनाइए, लेकिन आपको ये क्वेश्चन आंसर करना है, चाहे गालियाँ देकर आप करो मुझे एंड कैसे भी, लेकिन आप ये क्वेश्चन अच्छे से कंप्लीट कर लेना। Okay guys, thank you so much for watching and ये क्वेश्चन याद हो जाना चाहिए आज, ठीक है गाइज, ओके बाय।